कैसे है आप सब आप सब अच्छे होंगे और आज हम फिर एक छत्ती दर की रेसेपी लेकर आया है जो कि बहुत ही टेश्टी है बहुत स्वाधिस्ट है पॉस्टिक है आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा आप इसे एक बर अपने कीचन में जरू ट्राइ कीजिएगा क् बहुत आसान होता है तो इसके लिए देखे मैंने एक कटोरी यहां पर चमल काटा ले लिया है और आधा कटोरी यहां पर दही है ज्यादा खटा दही नहीं लेना है हलका सा नॉर्मल रह लेना है और यहां पर हम डाल देंगे थोड़ा सा मतलब एक चुटकी के लगभग हम आफ बाल देंगे बेकिंग सोडा जादा अबड़ा भी नहीं डालना है यहां पर उसके बाद हम चाइब भी डाल के इसे मिक्स कर lijंगे जितना हमको जगत पाहिएं पानी डालेंगे जिक पर पानी डाल दालेंगे पतला नहीं करना है तो थोड़ा थोड़ा हम पानी येट करते जाएंगे जी आकटोस धर लग्यक्यन क्यों ना-स घर कोड़ा शुरुल तो नाया चामल जावारत रहता है तो उसका जो वीडीस हमा छाीत कुछछ भीडीस बनता है तो पहे मतलब पुराने चामल के अपेक्छा तेस्ट बहुत ज्यादा इसका बढ़ जाता है तो जरूर इसे आप अपने किचन में एक बढ़ जरूर ट्राइ किजेगा तो देखी मैं इसको ऐसे मिक्स कर लेती हूं और पानी पापो थोड़ा-थोड़ा है ने तो जादा हो ज ऑर उसके बाद हम इसी अब रख देगे इसे हम सेट होने की लिए कम से कम इसे 2 गहंट के लिए हम रख देते है तो इसे फेटकर Kait никаких पर दो घंट के लिए रख दीजिये पिर हम बनाएंगे इसके लिए चलो बनाने स्टार्ट करते 2 गहंटे बाब इसके लिए मैं चासनी ब जाहिए जैसे कि χास्री बनाना है ज़्य होग लिए यो दित之前 है यह जो चेशनी भूल गया ने है जाहिए जाफर चा में गया जजाब घुडिट श्पन के लिए दाऊ है यहां जाज़ तुर तहकं में अगर में थे मिलीट तक ही आटी जाहिए वाट ऒंदे किनारे से निकाल लेते हैं इससे हमारा जो चासनी बहुत अच्छा पारदर्सी बनता है तो देख सकते हैं जो सक्कर का जो गंदगी है वो साइड साइड हमातलब हो गया है उसे आप ऐसे चम्मस से आप छनी से करके आप इसे निकाल लीजिए तो देखें सब निकालने के बाद हमारे चासने तयार हो गया है और मैं गयस को बंद कर देती हूँ और थोड़ा से इसमें नीबू करश डाल देती हूँ नीबू करश डालने से चासने एकदम पारदर्सी बन जाता है तो देखें कितना चपारदर्सी बन गया है तो इसके आप मैं एक थाली ले लूँगी तो थाली आपको थोड़ा साघरी वाले थाली लेना है अब चाहे तो अगर हाँ से बना रहे है तो थोड़ा सा बैटर और थोड़ा सा गाढ़ा रखे युशे हम गोल-गोल बडा जैसे बना सकते हैं पर उसने अच्छा तरीक आप अब ऐसे थाली में करके बनाते वह ज頭 जायदा तरीका होता है समय इससे जायदा ज़र जायदा घड़डा है सो तो मतलब तरोे जने घड़ण सहरी प्लमक्राद सव्य थाली मोच मैं तब आपू नहीं थीड़ हो बनाद तो धाल नहीं है जो चमज होता है चिला पल्टानी का उसी को आप ले लिज़े और गरम हो रहे हैं इसे डुबा लेते हैं जो बेटर है उसमें आप इस ताइप से देखिए आपको ऐसे करना है इसको ऐसे निकालना है और इसे फिर तयल में डाल देना है तेल में डालने के बाद चम्मस में जो और लगा हुआ इस्ट्रा आटा उसे आप निकाल दीजे थाली के किनारों में करके और उसके बाद फिर हम तेल में डुबा के फिर ऐसे निकालेंगे तो आप ऐसे ही करते जाए और उसके बाद आप फटा फट से कर सकते एक दो बार आपको थोड़ा सा परिसानी होता है निकालने के लिए फिर तेल में थोड़ा सा चम्मस को डुबा कर इसे निकाल लिए बैटर को और फिर डाल दीजिए तो इस टैप से इसका सेब बनते जाए तो देखे बैटर को ऐसे लाइन से आप पूरा एक लाइन को पहले खतम के लिए पिर दूसरे लाइन को तो ऐसे आपको निकाल निकाल के इसमें डालते जाना है देखे आपको फिर से दिकाती हूं ऐसे ही आपको निकाल निकाल के डालते जाना है एक दो बार के बाद आपक बाकी को हम बाद में टालेंगे जब यह तल जाएगा तो अच्छा से आपको गोल्डन ब्राउन होने ताक इसे तल लेना है तो देखे इसका कलर जो है चेंज हो गया है और इसके बाद हम इसे निकाल लेते हैं तो बच्छी बैटर को फिर हम इसमें डाल देते हैं और हमिसाद धियान रखना है कि जब हम इसे तलेंगे तो तेल एकदम हलका गर्म होना चाहिए तभी हम डालेंगे नहीं तो ज़्यादा गर्म में डालेंगे तो हमारा जो देहरोरी है वो जल जाएगा और अंदर से कच्छा रह जाएगा तो जब हलका सतेल जब गर्म हो जाए तभी आप इसे तलने के लिए डालिए तो यह इस बात का आपको धियान रखना है और बैटर को एकदम गाढ़ जाए और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राइ कीजिए तो देखिए भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब इसे हम निकाल लेते हैं और चासनी में यहां पर इलाची पाउडर डाल दीजे और हलका गुनगुना कर लिजे चासनी को जब हम देहरोरी को डालेंगे तो चासनी हलका गरम होना होना चाहिए तभी इसका रज जो है अच्छे से इसके अंदर जाएगा और बहुत ही दम जूसी आपका गुलाब जा जामुन मतलब देहरोरी बनेगा तो हलका समय गरम कर दी हूँ अब गेस को बंद कर देती हूँ हलका गरम होने के बाद और उसके बाद यहां पर हम इलाची पाउडर आपको अच्छा फ्लेवर ची तो इलाची पाउडर डाल दीजे अब केसर के कुछ धागे भी आप यहां तो आप इसे चासनी से बाहर निकाल लीजे और चाहे तो इसको ड्राय फ्रूट या काटिवे पीस्ते से भी आप सजा सकते हैं तो देखिए देहरोरी बनके तयार है और बहुती स्वादिश्ट मिठाईए इसे जरूर ट्राइ कीजेगा तो चलिए फ्रेंड मिलते तब तक टेक केर